ओ वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका। चलिए 17 सितंबर है आज, ध्यान दीजिएगा, और साथ में हम लोग 16 सितंबर का भी ऐड करेंगे। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं आज का ये सेशन। पहला प्रश्न आप लोग के सामने है दोस्तों। देखिए, कजरी तीज पर्व किस माह में मनाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर ये है, याद रखिएगा ये भादो माह में मनाया जाता है। ओके, देखते हैं इसके बारे में पॉइंट टू पॉइंट, ध्यान दीजिएगा। याद रखिएगा दोस्तों कि कजरी तीज पर्व ये भादो कृष्ण पक्ष के जो है तृतीया को मनाया जाता है। बाकी ध्यान रखना है कि छत्तीसगढ़ में क्या, छत्तीसगढ़ में इसे कजरिया तीज के नाम से भी जाना जाता है। ओके, ऐड कीजिएगा। और ये पर्व दोस्तों भगवान शिव और माता पार्वती जी को समर्पित है। ओके, याद रखना है कि सावन और भादो के महीने में दोस्तों दो प्रकार के जो है तीज मनाई जाती है। ओके, ऐड कीजिएगा। सावन महीने के जो है शुक्ल पक्ष में जो तीज मनाई जाती है दोस्तों उसे क्या बोलते हैं, हरियाली तीज के नाम से जाना जाता है। और भादो के जो है भादो महीने में है ना कृष्ण पक्ष में मनाए जाने वाले तीज को दोस्तों कजरी तीज के नाम से जाना जाता है। ओके, याद रखना इतने पॉइंट को, ये चीज़ आपको मालूम था कि नहीं है ना, आप लोग कमेंट्स में बताइएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ये है, देखिए हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर देखिएगा डी सही है, 14 सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस। ओके, ऐड कीजिएगा। तो याद रखना है कि हाल ही में है ना राज्य के जो है मुख्यमंत्री के द्वारा दोस्तों घोषणा किया गया कि छत्तीसगढ़ के दोस्तों शासकीय चिकित्सा महाविद्यालयों में जो है अब हिंदी में पढ़ाई होगी और इसी शैक्षणिक सत्र से दोस्तों एमबीबीएस के जो है प्रथम वर्ष की जो है पढ़ाई हिंदी में कराई जाएगी। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी ये जो है सुविधा सिर्फ शासकीय महाविद्यालयों में लागू होगी। ध्यान रखना है दोस्तों कि 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है, तो याद रखिएगा हिंदी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, इसी दिन जो है घोषणा किया गया। ओके, याद रखिएगा ये सब पॉइंट को। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए छत्तीसगढ़ के कितने खिलाड़ियों का चयन होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप की ग्लोबल टूर्नामेंट के लिए हुआ है? ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ऑप्शन को सही आंसर है, करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर देखिएगा डी सही है, दो। ओके, ऐड कीजिएगा, दो खिलाड़ियों का हुआ है। देखते हैं इसके संबंध में। याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ के जो है दो फुटबॉल खिलाड़ी, जसपुर की आपका जो है जसपुर की जो है निधि लकड़ा और रायपुर की जो है संजना चूना का जो है चयन भारतीय टीम में होमलेस फुटबॉल वर्ल्ड कप की जो है ग्लोबल टूर्नामेंट के लिए हुआ है। ओके, नाम याद रखिएगा दोनों का। ओके, निधि लकड़ा और रायपुर की जो है संजना चूरा। और यही है कि 21 से 28 सितंबर तक दोस्तों दक्षिण कोरिया में होने वाले जो है होमलेस वर्ल्ड कप में हिस्सा लेंगे भारतीय टीम। ओके, ऐड कीजिएगा कि छत्तीसगढ़ से है ना कौन कौन भाग लिए हैं। ओके, दो खिलाड़ियों का नाम याद रखिएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है दोस्तों, देखिए छत्तीसगढ़ के किस सुप्रसिद्ध कवि को रावतपुरा सरकार विश्वविद्यालय की ओर से डी लिट की उपाधि प्रदान की गई है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, चेहरा देख लीजिएगा, है ना, पिक पहचान जाइए। तो इसका सही आंसर है, करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर दोस्तों ए सही है, doctor Surendra Dubey ji. Okay, add कीजिएगा, देखिएगा इसके संबंध में डिटेल से।
याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ के दोस्तों सुप्रसिद्ध कवि पद्मश्री डॉक्टर सुरेंद्र दुबे को रावतपुरा सरकार विश्वविद्यालय की ओर से दोस्तों डी लिट की जो है उपाधि प्रदान की गई है और हाल ही में दोस्तों राजभवन से जारी पत्र में जो है इसकी पुष्टि की गई है। ओके, ऐड कीजिएगा कि उन्हें दोस्तों पहले भी कई सम्मान मिल चुके हैं और 2010 में दोस्तों पद्मश्री, 2012 में पंडित सुंदरलाल शर्मा सम्मान और अट्टहास सम्मान, और आपका संयुक्त राज्य अमेरिका में दोस्तों लीडिंग पोस्ट याद रखना है, लीडिंग पोएट है ये, माफ़ करिएगा पोस्ट नहीं है, लीडिंग पोएट ऑफ इंडिया सम्मान प्राप्त हो चुका है। ठीक है, तो ये सभी सम्मान याद रखिएगा, है ना, किस किसको मिला है नाम याद रखिएगा, doctor Surendra Dubey ji. Okay, add कीजिएगा। बाकी यही है कि उनकी जो है रचनाओं पर है ना देश के जो है 3 विश्वविद्यालय ने जो है पीएचडी की उपाधि भी प्रदान की है। ओके, तो नाम याद रखिएगा, है ना, ध्यान रखना है ना, डॉक्टर सुरेंद्र दुबे जी। ओके, चलिए ये अगला प्रश्न है दोस्तों। देखिए पीएम ई बस सेवा योजना के तहत भारत सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ में सार्वजनिक परिवहन के लिए कितने ई बसों की स्वीकृति प्रदान की गई है? डीपीआरसीजी से है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों। सही आंसर है, करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर देखिएगा बी सही है, 240 ई बसों की जो है स्वीकृति प्रदान की गई है राज्य में। ओके, देखते हैं इसके संबंध में डिटेल से। याद रखिएगा कि हाल ही में दोस्तों पीएम ई बस सेवा योजना के तहत भारत सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ में सार्वजनिक परिवहन के लिए 240 ई बसों की जो है स्वीकृति प्रदान की गई है। और वही है कि इन बसों का जो संचालन है याद रखना है रायपुर सही दोस्तों, बिलासपुर, कोरबा और दुर्ग भिलाई में किया जाएगा। ओके, बाकी ध्यान रखना है कि रायपुर के लिए दोस्तों आपका जो है 100 ई बस, बिलासपुर, कोरबा और दुर्ग भिलाई के लिए 50-50 और कोरबा के लिए 40 ई बसें जो है स्वीकृति दी गई है इसकी। ओके, ऐड कीजिएगा, ध्यान रखना है इसमें अलग अलग कैटेगरी है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, है ना, ये अलग अलग कैटेगरी है, इसको आप लोग रीड कर लीजिएगा, इसको भी आप लोग रीड कर लीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ये है देखिए देश में टेलीविज़न प्रसारण दूरदर्शन की जो है शुरुआत कब हुई थी? तो दूरदर्शन की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा इसको। इसका सही आंसर है, correct answer option number C है, 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी। ओके, ऐड कीजिएगा, देखते हैं इसके संबंध में। याद रखिएगा कि दूरदर्शन याद रखना है दोस्तों 65वीं जो है वर्षगांठ मना रहा है। ओके, और देश में दोस्तों टेलीविज़न प्रसारण है ना, याद रखना है दूरदर्शन की जो शुरुआत है राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने किया था, कब? तो याद रखिएगा 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को किया था। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी ध्यान रखना है कि इसका जो है हाल ही में विशेष कार्यक्रम होगा, है ना, इसी अवसर पर, तो दिल से Doordarshan D D at the rate पैंसठ इस ये जो है कार्यक्रम की जो है प्रस्तुति किया जाएगा। ओके, ऐड कीजिएगा। तो याद रखना है दूरदर्शन की जो है शुरुआत कब किया गया। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये है देखिए भारत ने तूफान यागी के प्रभाव से निपटने हेतु किस ऑपरेशन के तहत म्यांमार, लाओस और वियतनाम की मदद के लिए सामग्री भेजी है? तो किस जो है ऑपरेशन के तहत, ऑप्शन यहाँ पर है, देखेंगे ऑप्शन को।
करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी है, याद रखना है ऑपरेशन सद्भाव। ओके, ऐड कीजिएगा ऑपरेशन सद्भाव। देखिएगा इसके संबंध में डिटेल से। याद रखिएगा कि भारत ने दोस्तों तूफान यागी के जो है प्रभाव से निपटने के लिए म्यांमार, लाओस और वियतनाम की जो है मदद के लिए सामग्री भेजी है तीनों देश को। और कौन से ऑपरेशन के तहत, ध्यान रखना है ऑपरेशन सद्भाव के तहत। ओके, ऐड कीजिएगा। बाकी यही है, है ना, नाम याद रखना है ऑपरेशन सद्भाव, कौन कौन से देश है ना, कौन से जो तूफान। ओके, ध्यान रखना है इसको। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए किसने जो है उत्तर प्रदेश के बरेली के प्रसिद्ध चिकित्सक शरद अग्रवाल की जो है पुस्तक हिंदी कहावत कोश के दूसरे संस्करण का जो है विमोचन किया है। ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ऑप्शन को देखेंगे। इसका सही आंसर है, करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है अमित शाह जी। ओके, ऐड कीजिएगा। चलिए देखिएगा इसके संबंध में। याद रखने कि हाल ही में दोस्तों केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो है उत्तर प्रदेश के बरेली के प्रसिद्ध चिकित्सक शरद अग्रवाल की जो है पुस्तक हिंदी कहावत कोश के दूसरे संस्करण का जो है विमोचन किया है। बाकी ध्यान रखना है कि दस हज़ार से अधिक जो है इसमें हिंदी कहावतें हैं, याद रखना। और उसकी जो है उत्पत्ति है ना, वो जो कहावत है ना, उनका जो है उत्पत्ति कहाँ कहाँ से हुई, उनको भी है शामिल किया गया है। ओके, देखिए कुरदर जोहार वैली यह किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है correct answer option number B है, याद रखिएगा ये बिलासपुर में है। ओके, देखिए दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस दुर्ग से कहाँ के लिए चलाई जा रही है? तो ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसका सही आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर दोस्तों ई सही है, विशाखापट्टनम। ओके, देखिए किस जिले के खिलाड़ी संस्कार मित्रा को प्रो कबड्डी लीग ने ग्यारहवें सीजन के लिए नौ लाख रुपए में खरीदा है? तो ये किस जिले से है? ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है correct answer option number D है, याद रखिएगा बिलासपुर जिला। ओके, आगामी बस्तर दशहरा पर्व के दौरान मुड़िया दरबार का आयोजन कब किया जाएगा? तो कब किया जाएगा दोस्तों? ऑप्शन यहाँ पर है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है correct answer option number D है, याद रखिएगा पंद्रह अक्टूबर को किया जाएगा। ओके, पंद्रह अक्टूबर 2024। देखिए हाल ही में भारत के है ना, भारत ने दोस्तों किस देश के साथ अल नजाह नामक जो है युद्धाभ्यास किया है? तो अल नजाह ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है correct answer option number B है ओमान। ओके, ऐड कीजिएगा। चलिए देखिए सशस्त्र सीमा बल मतलब एसएसबी का जो है महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन यहाँ पर है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन को। इसका सही आंसर है correct answer option number B है अमृत मोहन प्रसाद। ओके, चलिए शुक्रिया दोस्तों। ये वाला प्रश्न आप लोगों के लिए है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का नाम रामायण काल में हनुमान था? तो इसके बारे में आप लोग को बताना है डिटेल में, और जो भी आंसर होगा दोस्तों उसके बारे में भी आप लोग को बताना है कि उसका जो है नाम अभी कौन सा जो है परिवर्तन किया गया है, ठीक है, कौन से नाम रखा गया है अभी। ओके, चलिए शुक्रिया दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद आज का जो है ये सेशन देखने के लिए। इसका जो पीडीएफ है डाउनलोड कर सकते हो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से, कोई पैसा कोई शुल्क नहीं लगता है दोस्तों। पिछले दिनों का जो है पीडीएफ डाल दिया गया है। शुक्रिया, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हाँ पढ़ते रहिए।